आज आज के वीडियो का टॉपिक है एकांटिंग कॉंसेप्ट यह वीडियो एकांटिंग कॉंसेप्ट प्रधार्थ है यह वीडियो उन बच्चों के लिए काफी उपियोगी होगा जो बच्चे एकांट्स सीख रहे हैं एकांट्स सीखने के लिए हमें बेसिक कॉंसेप्ट की नॉलिज होनी चाहिए तभी आप एकांट्स अच्छे से सीख पाओगे तो अश्टुडिंट चलिए ह हम एकांट्स शुरू करते हैं तो बेसिक कॉंसेप्ट पहले आज का क्या हमारे पास है आज हम बात करेंगे एक्सपेंस के ऊपर कि एक्सपेंस का मतलब क्या होता है ठीक है वाट इजए एक्सपेंस इन अकोंटिंग तो हम इसको पहले सदानल सब्सक्राइब समझते हैं डे जो भी हमारे बिजनस में खर्च होते हैं, वो हमारे क्या कहलाता है, ठीक है, और इसमें में कॉंसेप्ट क्या है, इसका है, इसको याद करने के सबसे सिंपल तरीका यह है, ऐसा एक्सपेंस, जो एक साल के अंदर ही होता है, ठीक है, इसको हम एक साल के लिए करते हैं, एक साल क अंदर कहें उसका हम क्या करते हैं तो हमने क्या कि खर्च की बात किया अब है लिखल के बगलीज़ 4 और advance salary हो सकता है, बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं, अब बात करते हैं advance rent की, advance rent होता क्या है, दोस्तों advance rent ऐसा expense है, जो हम, जिसका हमने अभी तक use नहीं किया लेकिन हमने उसका payment कर दिया, for example हम rent की बात करते हैं, हमारी कोई building है, जिसपे हम लोग rent पे रह रह रहे हैं, हमने क्या क किया, for example यह January का मन्त है, हमने January मेहीं, March और April दो महिने का payment advance में कर दिया, उसे हम बोलते हैं advance rent, यानि हमने अभी building का use नहीं किया, लेकिन फिर भी हमने उसको rent हमने pay कर दिया, तो आपका advance rent कहलाएगा, इसी तरह से salary की बात करें, अगर किसी employee को salary देना होता है, ठीक, लेकिन ह हमने क्या किया, उसको कुछ जरूत पड़ गी, कुछ emergency case हो गया, तो उसने बोला, sir मुझे आप एक मेना का advance salary देजिए, तो हमने क्या किया अभी, हमने उससे service provide नहीं क्या लेंगे, फिर भी हमने उससे salary दे दिया है, तो आपका advance salary लोका लाएगा, अब बात करते हैं, और standing expense कि, ओस्टेंड expense क्या होता है, बिल्कुल advance को कटा चलना है, हमने advance में क्या क्या किया था, कि हमने building रेंट पर लिया है, ठीक हमने rent हम payment कर लेकिन हमने January का payment हमने January में ही March और Pelt का payment कर दिया है, तो क्या होता था, prepared expense होता था, लेकिन aw barbecue में उल्टा हो जाता है, यानि हम बात कर था लेकिन हमने जनवारिम रेंट नहीं दिया ठीक है मैं एक महिने बाद उसे दूँगा ठीक है यानि हमने उस बिल्डिंग का यूज कर लिया लेकिन अभी तक हमने उसको रेंट नहीं दिया है तो क्या कहलाएगा और श्रेंडिंग रेंट कहलाएगा सेलरिक मामले ही काम आप विडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें अगर कोई आपको डॉट है तो कमेंट में ज़रूर लिखें जय हैं